अगर यह question बोलता है divide करने के लिए decimal divide कैसे करते हैं यह देखे 12.96 divided by 4 ठीक है इसका हम दो method बताएंगे method 1 जो है इस तरीके से और method 2 method 1 जैसे 12.96 divided by 400 हमें से ऐसे लिख सकते हैं पॉइंट 2 डिजिट के पहले है तो पॉइंट हटेगा नीचे 20 बढ़ जाएगा यानी total कितने होगे 12.96 upon 400 इसको आप 400 से 12.96 को divide कर लीजे कितना आएगा 3 times ले जाएंगे 4 3 जाएंगे 12 माइनस करेंगे तो 6 से 0 जाएगा 6 9 से 0 जाएगा 9 and 2 से 2 जाएगा 0 1 से बन जाएगा 0 तोटल कितने बर दिया 96 फिर एक पॉइंट लगाएंगे point जैसे लगाएंगे 10 बढ़ जाएंगे पिर कितने टाइमस में ले जाएंगे 2 times में 4 2 I do a 8 जाएगे 9 से 8 जाएगा 1 जाएगा जो हमारे आंसर आए वो कितने आए 3.4 मैंने इसको जब सॉल्ट किया 3.24 आंसर आगे मैंने क्या बताऊंगी मैंने क्या बताऊंगी मैं तू में आप क्या करोगे डायरेक्ट कर दो 4 से डिवाइड 12.96 ओके इसे कैसे करेंगे 4 के टेबल में 12 आता है 3 टाइमस में यहां लिखेंगे 3,4 3s are 12 कितने हो जाएंगे 0 यह पॉयंट है इस पॉयंट को उपर हम सिफ्ट कर देंगे 4,3 जा 12 और यही पॉयंट उपर सिफ्ट हो जाएगा फिर 4 के table में 9 कितने times में आते हैं नहीं आते हैं उससे कम किया हैंगे 8 यानि 2 times में 8 आ गए पहले ये 9 उतार लिए फिर यहां पे 8 minus कर देंगे सो यहां कितने बचले 1 फिर यह गलस 6 उतार देंगे यानि 16 एक डिरेक्ट हम लोग कर सकते हैं और मेथड टू में सिंप्लिफाई करके इसे हम कर सकते हैं पहले जीरो में कनवार्ट करके बैसे बेटर यह होगा या आपको ज्यादा समझ में आगा इसी तरह की से सेंड कुस्ट्टन सेंप्रोसेज है यहां देख लीजें 2.78 divided upon 1.39 यहां कुछ नहीं करना आपको यह टू डिजिट के पहले पॉइंट है हटाएंगे तो नीचे दो जीरो यह टू डिजिट के पहले पॉइंट है हटाएंगे तो ऊपर दो जीरो जब उपर का अटाते हैं तो नीचे जीरो बढ़ता है और जीरो नीचे कहट आते हैं डेसिमल तो ऊपर जीरो बढ़ता है दोनों हेंड़ेट सेम हो गए तो कैंसल हो सकते हैं एक दूसरे से फिर आप सीधा क्या करिए 139 से 278 को डिवाइट कर दीजे पहले क्या जाएगा किते टाइम से 1 टाइमस है तो 139 88 से तो 9 नहीं जाएगा 18 से 9 है तो नहीं फिर यहां पॉइंट लगा दीजे एक जिरो बढ़ा दीजे कितने टाइमस में हम ले जाएंगे के 2 डिजिट तक या 3 डिजिट तक भी करेंगे सो आंसर सही होगा mostly हम लोग 2 डिजिट या 3 डिजिट तक करते हैं यानि point के 3 डिजिट तक number होना चाहिए क्योंकि बार बार वही number repeat होगा सो आप उसे सिफ एक time लिखोगे ठीक है यानि answer आपका अगर कुछ something यह आता है मालीजे 5,2,3 यहीं तक आप छोड़ गए आगे आ रहा है कि उसको आपको करने की ज़ुद नहीं है बस decimal के 3 डिजिट तक आपको करना होता है ओके सो यहां पर देखे अगर हम यह one times में ले जाएंगे यहां क्या आएगा 8 से 1 नहीं जाएगा 18 से 9 जाएगा तो 9 and 6 से 3 जाएगा 3 और 2 से 1 जाएगा 1 यहीं 139 आजा रहा है न यहीं हम इसको directly 2 times में ले जाएंगे अगर हम divide करेंगे तो यहां देख लिजिए अगर हम divide करेंगे 2,7,8 में 2 times में 2,7,8 आ जाते हैं इसका अंसर क्या होगा इसका अंसर 2 हैगा तो यह आप करिएगा 2 methods मैंने बताया है 2 methods से आपको जो भी ठीक लगेगा भो करिएगा